Hello students, how are you? ये जीके है क्लास फर्स्ट का। ये यहाँ तक आपका वर्क हो गया है। नेक्स्ट है आज आपका lesson seven, high up in the sky. Name and match the pictures. कि यहाँ इनके ये इनके बारे में दिया हुआ है जो पिक्चर्स है, तो इनका हमें नेम लिखना है और नेम लिखने के बाद फिर इन पिक्चर से उनको मैच कर देना है। First question, it is a star, it is a big ball of fire, it give us heat and light. कि ये जो है एक बॉल की तरह होता है, आग के गोले की तरह, और जो ये हीट, गर्मी और रोशनी प्रदान करता है। तो क्या होता है ये? Sun, S U N, sun. Second, we see it at night, its shape keep changing, when its shape is like a ball we call it full. कि ये जो है नाइट में निकलता है, हम इसे नाइट में देख सकते हैं और इसका शेप जो है रोज मतलब चेंज होता है। जब ये अपने पूरे रूप में आता है, ये पूरा एक बॉल की तरह हो जाता है, तो हम इसे जब पूरा हो जाता है कैसा दिखता है हमें पूरा ये? Moon, M double O N. तो यहाँ क्या लिख देंगे? Moon. Three, these twinkle in the sky at night, they are very big, some are bigger than our earth. कि ये जो है टिमटिमाते हैं रात को आसमान में, दे आर वेरी बिग, ये बड़े होते हैं, some are bigger than our earth, और कुछ जो है हमारी पृथ्वी से भी ज्यादा बड़े होते हैं। They look so small because they are far away from us, और ये हमें स्मॉल दिखाई देते हैं क्योंकि ये हमसे दूर होते हैं। तो क्या होते हैं ये? Star, S T A R, star. Last, these float in the sky, they carry water, they look like ball of cotton. कि ये जो है इनके अंदर पानी भरा होता है और ये कॉटन की जैसे रुई होती है ना, उसके बॉल की जैसी होती है, रुई की बॉल। तो क्या होते हैं ये? Clouds, C L O U D S, clouds. अब इन पिक्चर से हम इनको इनके नेम से मैच करेंगे। तो फर्स्ट क्या है ये? क्लाउड्स, क्लाउड्स से मैच करेंगे डी से। सेकंड सन, ए से मैच करेंगे सन। थर्ड मून, मून से मैच करेंगे। फोर स्टार, स्टार से मैच करेंगे। ये आपको अपनी बुक में ही फिल करना है। अब इसका करेंगे हम होमवर्क। ये आपका होमवर्क है, लेसन सेवन होमवर्क डालना है, मैच द फॉलोइंग। ये आपकी पिक्चर्स थी बुक में, पिक्चर्स बनानी है आपको, इधर इनके नेम लिखने हैं ये, फिर इन पिक्चर्स को इनके नेम से मैच कर देना है। क्लाउड्स को क्लाउड्स, सन, सन से मून, मून, स्टार, स्टार। ये आज आपका वर्क है, इसे आपको अपनी नोटबुक पर कंप्लीट करना है। Thank you, have a nice day.